Problem number 18 को देखो, क्वेश्चन अच्छा है, सीबीएसई ने इसको पूछा हुआ, क्योंकि सारे क्वेश्चन जितने भी कराए हैं मैंने वो सारे के सारे किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, वरना एनसीईआरटी के अंदर है। ऐसे नहीं है कि कोई ऐसा क्वेश्चन करा दिया किसी एग्जाम में पूछे नहीं गए हो, इसलिए टाइम बहुत कम आपके पास, आप लिमिटेड क्वेश्चन देख पा रहे होगे, तो वही क्वेश्चन सॉल्व कराए जा रहे हैं जो किसी एग्जाम में पूछे गए। तो आपसे कह रहा है Two beams हैं, दो लाइट की बीम है, वन ऑफ the red, एक है रेड और दूसरी है ब्लू, ठीक है। आपसे कह रहा ऑफ the same intensity, इनके इंटेंसिटी को सेम कर दिया गया है, इंटेंसिटी सेम होने से नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम हो जाते हैं, ठीक है। Are incident on a metallic surface to emit the photo electrons, किसी मेटेलिक सरफेस पर डाला गया ताकि ये फोटो इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन करे। आपसे कह रहा है which one of the two beams, इन दोनों में से कौन सी बीम एमिट करेगी electrons of greater kinetic energy, बताओ कौन सी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी का इलेक्ट्रॉन एमिट करेगी। तो आपको पता है कि एक्चुअल में इंटेंसिटी जो होती है वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को बढ़ाती है, लेकिन इंटेंसिटी कभी भी काइनेटिक एनर्जी को नहीं बढ़ाती। लेकिन, लेकिन जो फ्रीक्वेंसी होती है ना फोटोन की, वो इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी को बढ़ा देती है। इसका मतलब अगर आपने ज़्यादा फ्रीक्वेंसी का फोटोन डाल रखा तो जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसकी काइनेटिक एनर्जी भी ज़्यादा होगी। हाँ, फ्रीक्वेंसी जो है ना वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को नहीं बढ़ाती, सिर्फ उनकी काइनेटिक एनर्जी को बढ़ाने का काम है फ्रीक्वेंसी का। तो आपको पता है ब्लू लाइट की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है, तो इसकी वजह से जो फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकलेगा उसकी काइनेटिक एनर्जी भी ज़्यादा होगी as compare to the red one, क्योंकि रेड की फ्रीक्वेंसी कम होती है, इसलिए उसके थ्रू जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसकी काइनेटिक एनर्जी कम होगी। तो ये सारी बातें आप अच्छे से याद करके चलें।